आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है देखिए यहाँ पे कहा है कि give the bond angles in water C H four and S F six molecules. हमें इन सभी में क्या देना है, बॉन्ड एंगल बताना है। तो देखो अगर मैं इनका स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तभी आप बॉन्ड बॉन्ड एंगल बता पाओगे। अब सबसे पहले मैं वाटर की बात करती हूँ, तो इसकी मैं हाइब्रिडाइजेशन निकालूँ तो उसका एक फॉर्मूला होता है आपका number of valence electron on central atom plus number of monovalent atom, जितने उसके पास मोनोवैलेंट एटम है। अगर कोई चार्ज है नेगेटिव है तो हम उसको ऐड करेंगे, पॉजिटिव है तो हम उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है, देन डिवाइडेड बाय टू। अब अगर मैं वाटर में कैलकुलेट करूँ तो यहाँ पे मेरा ये ग्रुप सिक्सटीन का है तो सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे प्लस दो मोनोवैलेंट एटम है डिवाइडेड बाय टू, तो यानी कि फोर आ गया। हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई, एस पी थ्री हो गई। यहाँ पे बॉन्ड पेयर कितने हैं आपके दो और लोन पेयर कितने हैं यहाँ पे दो। तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो मेरा ऑक्सीजन यहाँ पे वाटर, देन यहाँ पे वाटर हुआ, एक मेरा लोन पेयर यहाँ पे आएगा और एक लोन पेयर मेरा यहाँ पे आएगा। देखो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे ज्योमेट्री की बात करूँ तो ज्योमेट्री क्या होती है, एस पी थ्री की टेट्राहेड्रल होती है। इसकी जो ज्योमेट्री है, मैं शेप की बात नहीं कर रही, ज्योमेट्री की बात कर रही हूँ। ज्योमेट्री क्या होती है, टेट्राहेड्रल है। बट यहाँ पे हमारे पास क्या है, लोन पेयर है। हमारे पास क्या है, लोन पेयर है। तो लोन पेयर क्या करते हैं, यहाँ पे इसको इधर इस तरीके से पुश करते हैं ड्यू टू दिस रिपल्शन। यहाँ पे रिपल्शन होता है तो यहाँ पे हमारा क्या होता है, बॉन्ड एंगल, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या होता है कि देखो जो lone pair lone pair repulsion होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो lone pair lone pair repulsion की वजह से ये क्या करता है, ये रिपेल करते हैं, तो ये इसको ये दोनों आपस में रिपेल कर रहे हैं, तो ये क्या करेगा, इस बॉन्ड को इधर की तरफ अंदर की तरफ शिफ्ट कर देता है। तो हमारा बॉन्ड एंगल जो है वो डिक्रीज हो जाता है, जो नॉर्मल टेट्राहेड्रल का होता है उससे डिक्रीज हो जाता है, और डिक्रीज होके इसका बॉन्ड एंगल क्या आता है आपका वन ज़ीरो फाइव पॉइंट फाइव इस तरीके से, ठीक है। ये इसका हुआ। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सी एच फोर की, यहाँ पे किसकी बात करूँ, सी एच फोर की, तो यहाँ पे इसके पास ये ग्रुप फोर्टीन का है ना, four plus four divided by two, तो ये मेरा फोर ही आएगा। हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री, और बॉन्ड पेयर क्या है यहाँ पे चार, क्योंकि लोन पेयर क्या है यहाँ पे जीरो है। तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो मेरा इस तरीके से सी एच फोर ये आपका है। तो बेसिकली ये आपका क्या होता है, परफेक्ट टेट्राहेड्रल होता है। ये आपका क्या है, परफेक्ट टेट्राहेड्रल है। तो इसका जो टेट्राहेड्रल का बॉन्ड एंगल जो होता है वो हमारा क्या होता है, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा बॉन्ड एंगल क्या होगा, टेट्राहेड्रल का बॉन्ड एंगल होता है वन जीरो नाइन पॉइंट आपका फाइव, तो इसका बॉन्ड एंगल आ गया, ठीक है। अब आपको अगला मॉलिक्यूल क्या गिवन है यहाँ पे, एस एफ सिक्स गिवन है। अब मैं एस एफ सिक्स में अगर बात करूँ तो देखो यहाँ पे आपका सल्फर ग्रुप सिक्सटीन का है, तो six plus six divided by two, तो बेसिकली सिक्स हुआ, यानी कि इसकी हाइब्रिडाइजेशन आई S P three D two. और बॉन्ड पेयर की बात करूँ तो कितने हैं यहाँ पे छः, और लोन पेयर की बात करूँ तो ज़ीरो। अब अगर आप इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करो तो आप कुछ इस तरीके से होगा, यहाँ पे इसका जो स्ट्रक्चर है, यहाँ पे फ्लोरीन, देन यहाँ पे फ्लोरीन हो गया, ये मेरा एक फ्लोरीन हुआ, यहाँ एक फ्लोरीन, एंड यहाँ पे आपका एक फ्लोरीन है और ये आपका इस तरीके से एक फ्लोरीन। तो ये जो मेरा होता है, ये मेरा क्या होता है, परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल। ये आपका क्या होता है, अगर मैं यहाँ पे इसकी ज्योमेट्री की बात करूँ तो मेरी क्या होती है, ऑक्टाहेड्रल। यहाँ पे ज्योमेट्री की बात करूँ तो मेरी क्या होती है, ऑक्टाहेड्रल। और विद अ बॉन्ड एंगल जो आपका यहाँ पे एफ एस एफ का बॉन्ड एंगल होता है, यहाँ पे आपका जो ये सभी में जितने भी यहाँ पे आपके एफ एस और एफ वाले बॉन्ड एंगल है वो हमारे क्या होते हैं, 90 डिग्री होते हैं। ये सारे एंगल्स हमारे किस पे होते हैं, अगर मैं इसकी बात करूं, जैसे कि अगर मैं इसकी बात करूं तो ये मेरा 90 डिग्री पे होता है, ये मेरा 90 डिग्री पे, तो इसका बॉन्ड एंगल आपका क्या आएगा, 90 डिग्री। तो एच टू ओ का हमने क्या निकाला यहाँ पे, 104.5 इस तरीके से, 109.5 परफेक्ट टेट्राहेड्रल, और इसका आपका 90 डिग्री, ठीक है। Okay guys, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।